बड़ा सरकस यह सरकस जो है वो ग्रेट भारत सरकस है सरकस एक ऐसी चीज़ है जो एक जमाना था जब सरकस का दोर था लेकिन आज लोग अपनी अपनी जिंदगी में इतने बिजी हो गए है कि सरकस देखने के लिए उनके पास टाइम ही नहीं है लेकिन वाके में सरकस एक मनोरंजन का वो साधन है मनोरंजन की वो चीज़ है जो आपको सारे दुख सारी तकलीव है और सारी टेंशन भूला देती ह यहाँ पर जब आप सरकस देखने आते हैं लोट पोट हो जाते हैं और कुछ टाइम के लिए आप अपने चारों तरफ का जो माहोल है एक दम खुशनुमा पाते हैं यह वो सरकस है जिनमें आपको छोटे चोटे बोने अपनी अदाकारी करते अपनी कलाकारी करते दिखाई देंगे साथ में यहां और भी कई चीज़े जो है सरकस में दी गई है आज हम आपको सरकस दिखाने हैं इसलिए लाए ताकि आप भी देखे और अपने नियर बाए अगर कोई सरकस लगा है या आप यहां के आसपास में रहते तो सरकस देखने जरूर आए और कुछ देर के लिए अपनी टेंशन उसे छुटका रहा पाए आप देख सकते हैं सरकस स्टार्ट हो चुका है और हर एक कलाकार अपनी कलाकारी यहां दिखा रहा है और वो देखिए पीछे में आपको दिखाना चाहूंगी दो बोने खड़े हैं जो कि अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं और अभी शुरुआत हुई है तो लोग अभी आने शुरू हुए हैं धीरे धीरे सभी चेर्स जो है वो भर जाएंगी बच्चे और बड़े साथ में हमारे बुजूर्ग भी इस सरकस का लुफ्ट उठा रहे हैं चारों तरफ से आपको हसी की और खुशी की आवाजे आनी अभी शुरू होगी तो आप समझ सकते हैं कि इस सरकस हमारी जिंदगी में कितना महत्वपूर्ण अपनी एक अदा है अपनी भूमी का है जो वो निभाता है और सारे दुप सारी तकलीफे चुमंतर हो जाती है और हम तीन-चार साल बाद मतलब करोना से उसके बाद पहले बार लेकर आएं सरकस और सरकस एक ऐसी चीज़ है जो कि मतलब कला है महनत का खेल है कसरत है और आज की नई पिढ़ी को तो मालूम ही नहीं सरकस क्या होता है तो पहले लोग देख चुके हैं वह बात अलगती मगर ऑब किसी भी से खुजो सरकस वetzt अबने देखास कैसे अटैनें मालूम होता है क्या है उसको माझम म oni में लिखाते हैं और सरकस में हम दिखाते हैं दिखाते हैं चैसे plu अपनी भरपूर मेहनत से खेल करके रोजी रोटी कमाते हैं तो सरकास से तो ऐसा कुछ रिस्पूंस है नहीं कि सरकार हमको कुछ रिस्पूंस देती हूँ तो सरकास क्या है जमनाइस्टिक लेडी जेंट के खेल जो करो खेल और हमारा एक लगा हुए अंदर मौत के खुगा पूल राउंड भी चलती है क्रोश भी चलती है वही एक ततरनाख केले जिन्गी और मौत केले इस तरीके से लगा रहे हैं सरकास तो संथिंग हम काफी दिनों से ला रहा है और अभी लगड़र में काफी खानी खराब होगी अभी यहां रोहनी पर साथ करिक से चालु किया म सब्सक्राइब करें लोगों को पता सब्सक्राइब कर देखने से बहुत कुछ बता हुआ है क्यों कि देख रहे हैं वह तो अलगा जो यह रियल्टी हम देख रहे हैं लोग अपनी परेशानियां भी कुछ देर के लिए भूल जाते हैं जो उनकी टेंसर में वह सारी बुजा यह होता है कैसे सब्सक्राइब अभी चलेगा यह संतिंग 25 डे 25 डे चलेगा अच्छा और क्या क्या अंदर पैसिलिटी है जो आप प्रोवाइज कर रहे हैं जैसे कि जनता अगर अंदर है तो खाने पीने की कोई चीज भी है अब आपको बता देते हैं कि आपके खाने पीने की चीजे कहां मिलेगी यह स्टोल लगे हैं आप देख सकते हैं आपके लिए यहां पर सभी तरह के स्नैक्स भी मौजूद है कॉल डिंग्स है, दूद भी, नखन भी, जो भी चीजद आप खाना चाहों और साथ में यह मिल्क जो आप लोगो को पसंद है मिलक शेक, केसर बादान, दूद जो होता है वो साबा यहां मौजूद है कॉल और आइसक्रीम भी है आपके पसंद की सारी आईसक्रीम आपको फ और यह बेखी अपने बच्वन की याद है बुडिया के बाल जी